कर लें। चलिए आज मैं एक वीडियो लेकर आया हूं आपके सामने और इस वीडियो में आज हम लोग सीखेंगे कि दीपावली और Dhanteras के मौके पर ऐसे कई शब्द हैं, कई वर्ड्स हैं जिसका इंग्लिश हम जानना चाहते हैं। तो ऐसे शब्द और वर्ड्स क्या हो सकते हैं और उसकी इंग्लिश क्या होगी उसको हम जानने की कोशिश करते हैं। वैसे मैं पहले दिन से बताता हूं, जब से मैंने पढ़ाना स्टार्ट किया, कि बहुत ही प्रैक्टिकल और फंक्शनल होने की ज़रूरत है। कई बार जो चीज़ें हमारे यहाँ ज़्यादा होती है उसकी इंग्लिश जानने की ज़रूरत नहीं होती है। जैसे एक वर्ड है कलश। कलश की अगर हम बात करें, चाहे वो दशहरे में हम कलश स्थापना की बात करें या दीपावली में हम कलश की बात करें, क्योंकि अक्सर जब पूजा करते हैं हम, हम जब वर्शिप के दौर में होते हैं तो कलश की बात करते हैं। तो कलश हमारे यहाँ ज़्यादा इसकी बातें होती हैं, तो कोई ज़रूरत नहीं है कि इसको हम इंग्लिश में ही जानें। लेकिन इसके इंग्लिश में आपको बताऊंगा, इसको इंग्लिश में हम अर्न बोलते हैं, यू आर एन, जिसकी आ, हिंदी होती है कलश। लेकिन अगर बोलने के दौरान आप अगर कलश ही बोलना चाहें तो गलत नहीं होगा। और ऐसे कई वर्ड्स हैं कि आप अगर बोलने के दौरान हिंदी में ही उसको यूज़ करना चाहें तो वो गलत नहीं होगा। लेकिन अगर हम इंग्लिश जान जाते हैं ऐसे वर्ड्स को कैसे यूज़ करेंगे तो इसमें कोई बुराई नहीं है। तो चलिए लेट्स स्टार्ट। आज हम जो पहला वर्ड आपके लिए लेके आए हैं दैट इज गॉड और गॉडेस। गॉड और गॉडेस बहुत ही कॉमन वर्ड है, कई बार वीडियो में आपने देखा होगा, मैंने खुद बताया भी है। लेकिन फिर भी यहां बताने की जरूरत इसलिए है क्योंकि दीपावली का जो त्यौहार है, फेस्टिवल है, वो मां लक्ष्मी और हम गणेश की बात करते हैं, भगवान गणेश और मां लक्ष्मी की बातें करते हैं, इसलिए ये गॉड और गॉडेस जानना जरूरी है। गॉड का मतलब भगवान और गॉडेस का मतलब लक्ष्मी। गॉड को हम लॉर्ड भी बोल सकते हैं, Lord Rama, Lord Ganesha and goddess Lakshmi. तो पहला word G O double D E S S, goddess का मतलब लक्ष्मी। दूसरा वर्ड मैं आपको पहले बता चुका हूं, अर्न। इसको अर्न पढ़ते हैं और इसकी जो हिंदी होती है दैट इज कलश। मतलब यू आर एन, अर्न का यूज अगर आपको करना हो तो इसको हम अर्न बोलेंगे, जिसके हिंदी कलश होती है। तीसरे वर्ड में आप आएंगे तो क्रैकर्स। क्रैकर्स, दीपावली में अगर आप क्रैकर्स की बात ना करें, it means you are not going to celebrate Deepavali with heart and soul. तो क्रैकर्स की बात होनी चाहिए, बट अनफॉर्चुनेटली ऐसा देश में होता है कि सरकार sometimes take some hard decision to stop crackers. You cannot use crackers, to ban crackers, आप यूज नहीं कर सकते हैं। लेकिन फेस्टिवल का त्यौहार है, बातें तो होगी। तो क्रैकर्स, इसको हम लोग फायर क्रैकर्स भी बोलते हैं। तो C R A C K E R S, crackers मतलब पटाखे। पटाखे की बात हम करते हैं तो क्रैकर्स को हम हिंदी में बोलते हैं पटाखे।
मतलब अगर आप पटाखे की बात कर रहे हो तो क्रैकर्स का यूज करेंगे, C R A C K E R S. और क्रैकर्स के साथ साथ इसको हम फायर क्रैकर्स भी बोलते हैं। मतलब अगर क्रैकर्स में हम फायर का यूज कर दें, F I R E, fire crackers, तो फायर क्रैकर्स को भी हम पटाखे बोल सकते हैं। और फायर क्रैकर्स को अलग-अलग लिखें तो फायर का मतलब पटाखे फोड़ना भी हो सकता है, पटाखे को जलाना भी हो सकता है। तो फायर क्रैकर्स मतलब पटाखे भी हो सकता है और फायर दी क्रैकर्स का मतलब पटाखे को फोड़ना हो सकता है। अगले वर्ड की तरफ आए, इस फायर क्रैकर्स की जगह पर हम फायर्स की जगह पर बर्स्ट बोल सकते हैं और इस बर्स्ट का मतलब है फोड़ना। मतलब I will burst the fire crackers on Deepavali. तो चलिए देखते हैं बर्स्ट का मतलब हम लोग यूज करें that is फोड़ना, मतलब बर्स्ट का यूज हम करेंगे फोड़ना में। तो फायर भी फोड़ना का, पटाखे फोड़ने की इंग्लिश फायर भी हो सकती है और बर्स्ट भी हो सकती है। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट वर्ड है हमारा कॉटन विक। कॉटन एक कॉमन वर्ड है, कॉटन की बात अक्सर आप करते हैं, अपने डेली लाइफ में करते हैं, लेकिन इसमें अगर विक लग जाए, डब्ल्यू आई सी के, तो कॉटन विक बाती को कहते हैं। और अगर दीपावली में बाती की बात आप ना करें तो भी दीपावली आपका अधूरा है। इसलिए कॉटन विक को जानना जरूरी है, जो अक्सर हम रुई से बनाते हैं उसे हम कॉटन विक बोलते हैं। तो इसकी जो हिंदी होगी that is बाती। तो कॉटन विक की हिंदी बाती होती है। और अगले वर्ड की तरफ हम आएंगे, अर्थन लैंप। बाती की बात आपने पहले बात कर ली, लेकिन बाती का यूज हम कहां करेंगे? बाती का यूज हम करते हैं अर्थन लैंप में। अर्थन लैंप हम किसको बोलते हैं? जैसा कि वर्ड से ही आपको समझ जाना चाहिए, अर्थ का मतलब पृथ्वी, मिट्टी, धरती, और अर्थन लैंप मतलब मिट्टी के दिए को हम अर्थन लैंप बोलते हैं। इसकी स्पेलिंग है E A R T H E N, earthen lamp, L A M P. Earthen lamp का मतलब मिट्टी के दिए। तो इसको भी मैं लिखूं, या मुझे लगता है लिखने की जरूरत नहीं, लेकिन फिर भी अर्थन लैंप मिट्टी के, मिट्टी के दिए, ये मैंने लिखा। चलिए अगले वर्ड की तरफ आते हैं, फ्लेम। फ्लेम का मतलब है लौ। लौ जब, जब आप बाती लगा रहे हैं, अर्थन लैंप में बाती लगा रहे हैं, जैसे ही आप उसे लाइट करते हैं, जलाते हैं, तो उसमें लौ निकलता है। जब वो जलने के बाद जो फ्लेम, जो फ्लेम हम यूज करते हैं उसे ही हम लौ बोलते हैं, और लौ को इंग्लिश में फ्लेम बोलते हैं। तो F L A M E, flame मतलब लौ। और कई बार लोग लौ नहीं समझते, फ्लेम ही समझ जाते हैं। मतलब बाती से जो चीज़ निकलती है उसे फ्लेम बोलते हैं जलने के बाद, और हिंदी इसकी लौ होती है। वाइट वॉश, दीपावली में अक्सर अगर आप स्टूडेंट्स हैं तो घर में मम्मी पापा के साथ आपको भी वाइट वॉश करवाना होगा, घर में करना होगा, क्लीन करना होगा आपको घर। अगर आप हस्बैंड हैं तो कई बार मीम भी बनते हैं, जोक भी चलते हैं कि वाइफ आपसे घर साफ करवा रही है। तो वाइट वॉश वर्ड हम सीखते हैं, इसकी स्पेलिंग मैं बता दूं, W H I T E white wash, W I S H. White wash का मतलब चूना दिलवाना, चूना देना, जिसको हम लोग एक कॉमन वर्ड में, एक देहाती शब्द में पोचारा करवाना भी बोलते हैं, पोचारा करवाना। तो व्हाइट वॉश, चूना देना एंड पोचारा करवाना। व्हाइट वॉश ये वर्ब है, इसका हम we to बना सकते हैं, व्हाइट वॉश, व्हाइट वॉश्ड। अगले वर्ड की तरफ आते हैं, सेक्रेड फायर। जैसा कि आपको वर्ड पता है, सेक्रेड, सेक्रेड फायर का मतलब होता है हवन, मतलब फायर जो पवित्र हो, हवन। और मैं पहले बता चुका हूं कि कई बार इंग्लिश अगर नहीं मिले तो हवन का यूज कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम, लेकिन सेक्रेड फायर का मतलब हवन हम यूज कर सकते हैं। तो सेक्रेड फायर की हिंदी हवन। नेक्स्ट वर्ड की तरफ आते हैं, लाइट अप। लाइट अप का मतलब जलाना, लाइट अप का मतलब जलाना। कई बार लाइट का भी यूज हम कर सकते हैं, जैसे light up the earthen lamp, मतलब मिट्टी के दिए को जलाओ, लाइट द कैंडल. तो लाइट का भी हम कई बार यूज करते हैं, लाइट द कैंडल, और लाइट अप मतलब भी जलाना। तो लाइट अप को हम बोलेंगे जलाना, light up the earthen lamp, मिट्टी के दिए जलाओ। इसकी स्पेलिंग भी बहुत आसान है, L I G H T, up. अगले वर्ड की तरफ आएंगे, काव डंग। चूंकि दीपावली की बात अगर करें, अगर आप दीपावली की बात करते हैं तो दीपावली के दिन कई घरों में, कई दुकानों में, कई शोरूम्स में अक्सर पूजा किया जाता है। तो पूजा में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज यूज होती है वो गोबर होती है। तो काव डंग की इंग्लिश गोबर होती है। तो काव डंग को हम हिंदी में गोबर बोलते हैं। अगले वर्ड की तरफ आएंगे, ऑफरिंग। ऑफरिंग भी एक कॉमन वर्ड है, लास्ट वीडियो में भी मैंने बताया था। ऑफरिंग का मतलब आप प्रसाद के रूप में यूज कर सकते हैं, कई जगह इसे ब्लेसिंग भी बोलते हैं। ऑफर एक वर्ड है जिसका मतलब चढ़ाना होता है, तो ऑफरिंग का मतलब प्रसाद भी होता है। जैसे I want to offer the offering, मैं प्रसाद चढ़ाना चाहता हूं। और कई बार कई जगह प्रसाद को लोग ब्लेसिंग भी बोलते हैं, प्रसाद, प्रसाद। तो आप ऑफरिंग को हम प्रसाद बोलते हैं। और अगले वर्ड को देखते हैं जो हमारा थर्टीन नंबर होगा। तो तेरहवां नंबर, जो थर्टीन नंबर हमारा वर्ड है, that is incense. And how do you spell? आप स्पेलिंग इसकी कैसे करेंगे? I N C E N S E, I N C E N S E. Incense का मतलब होता है धूप।
अक्सर हम पूजा पाठ में यह शब्द यूज कर, करते हैं, धूप एंड अगरबत्ती। तो इंसेंस का मतलब धूप, और इसमें अगर आप स्टिक लगा देते हैं, मतलब इसमें अगर आप एस टी आई सी के, इसमें अगर आप स्टिक लगा देते हैं, इंसेंस स्टिक, इसका मतलब अगरबत्ती होता है। तो चलिए तेरहवां नंबर जो वर्ड है वो वर्ड आप धूप सीखे, इंसेंस, और जब इसमें स्टिक लगा देंगे तो ये अगरबत्ती हो जाता है। इंसेंस स्टिक का मतलब अगरबत्ती। नेक्स्ट वर्ड की तरफ आते हैं, ग्रीन फायर क्रैकर्स। कई बार आज सरकार, गवर्नमेंट की यह पॉलिसी आ रही है, ऐसे लॉ आ रहे हैं कि आप पोल्यूशन फ्री दीपावली मनाएं। तो इसके लिए हम अगर पोल्यूशन फ्री पटाखे का यूज करेंगे उसे हम बोलते हैं ग्रीन फायर क्रैकर्स, मतलब जिसमें पोल्यूशन नहीं होगा। और वर्ड पर ध्यान दीजिएगा, P O L L U T I O N, उसे हम पोल्यूशन बोलते हैं, पोल्यूशन नहीं होता उसे हम पोल्यूशन बोलते हैं। तो green fire works, green fire works और ग्रीन फायर क्रैकर्स बोलेंगे पोल्यूशन फ्री। मैं एक चीज क्लियर कर दूं कि फायर क्रैकर्स और फायर वर्क्स में क्या डिफरेंसेस हैं। अगर आप फायर क्रैकर्स का यूज करते हैं तो ये जनरल पटाखे होंगे। फायर वर्क्स हम ऐसे पटाखे को बोलते हैं जो आतिशबाजी होता है, जो आसमान में उड़ता है या ऊपर जाकर जो कुछ कलरफुल हो जाए, इसे हम फायर वर्क्स बोलते हैं। तो फायर क्रैकर्स का मतलब पटाखे, नॉर्मल पटाखे, और फायर वर्क्स का मतलब आतिशबाजी जो आसमान में होता है, और ग्रीन फायर क्रैकर्स का मतलब पोल्यूशन फ्री पटाखे, जिससे कि प्रदूषण रहित पटाखे हो, जिससे प्रदूषण ना हो, उसे हम ग्रीन फायर क्रैकर्स बोलते हैं। अगला 15 मैच स्टिक। मैच स्टिक्स हम माचिस को बोलते हैं, और जो माचिस की तीली होती है उसे हम मैच स्टिक बोलते हैं। और इसी में अगर आप बॉक्स लगा देंगे, मैच स्टिक मतलब तीली, इसी में बॉक्स लगा देंगे, मैच बॉक्स मतलब माचिस, माचिस की डिब्बी। तो match stick B O X, match stick माचिस की तीली, मैच बॉक्स माचिस की डिबिया। अगले सेंटेंस में आते हैं parched paddy, P A R C H E D. Parched एक ऐसा वर्ड है, ऐसे भी आप इसका यूज भूंजा में कर सकते हैं, जो अक्सर हम, हम लोग जनरली भूंजा खाते हैं, झालमुरी खाते हैं, तो पार्स्ड का यूज हम कर सकते हैं। तो पार्स्ड पैडी, पैडी का मतलब आपको पता है, तो पार्स्ड पैडी हम किसको बोलते हैं? अक्सर दीपावली के समय, दीपावली में जब हम पूजा और पाठ कर रहे होते हैं तो खील का यूज करते हैं, जिसे हम लोग लावा बोलते हैं। तो पार्स्ड पैडी को हम लावा बोलते हैं। अगले वर्ड की तरफ आए, मैं, अ, लिख भी देता हूं, पार्स्ड पैडी मतलब लावा, वो लावा जो अक्सर हम दीपावली में यूज करते हैं, बतासे के साथ या मिश्री के साथ या मीठे के साथ, उसे हम पार्ज्ड पैडी बोलते हैं। अगले वर्ड की तरफ अगर आप आए तो देखेंगे अगला वर्ड हमारा फ्यूज है, एफ यू एस ई। तो आखिर इसका अर्थ क्या होता है? आपने कभी पटाखे छोड़े होंगे, पटाखे जब आप छोड़ते हैं तो उसमें एक बाती टाइप से निकला होता है। बाती की इंग्लिश में आपको बता चुका हूं कॉटन वीक। लेकिन पटाखे में जो जिससे हम उसे जलाते हैं, लाइट अप करते हैं, उसे हम फ्यूज बोलते हैं। तो फ्यूज का मतलब जिसकी सहायता से जहां हम जलाते हैं और पटाखे बर्स्ट करते हैं उसको हम फ्यूज बोलते हैं। डड, डी यू डी, एक अच्छा वर्ड है। डड का मतलब है कि कई बार आप पटाखे जलाते हैं और वो फुस कर जाता है। याद कीजिए अपने अपने बचपन में हम बोलते थे वो फुस कर गया, तो इसका यूज हम करेंगे फुस। जैसे योर बॉम्ब इज डड, मतलब आपका पटाखा फुस कर गया। तो डी यू डी का मतलब फुस कर जाना, निष्क्रिय हो जाना, मतलब वो जब वो फटना बंद कर दे या उसमें किसी तरह का कोई वो निष्क्रिय हो जाए तो उसके लिए हम डड का यूज़ करते हैं। अगले वर्ड की तरफ आए, इसमें कुछ ऊपर में मैंने कुछ वर्ड लिखा है, ये वर्ड कुछ स्पेशल पटाखे हैं और शुरुआत में ही मैंने कहा था कि कई बार सबकी इंग्लिश जानने की ज़रूरत नहीं है, आप ऐसे शब्द को अपने हिंदी में भी यूज कर सकते हैं। रॉल कैप, रॉल कैप बोलते हैं जो हम चुटपुटिया, अक्सर आप देखे होंगे बंदूक में हम लोग उसको डालते थे और उस पर बचपन में हम लोग पट-पट की आवाज़ के साथ एक दूसरे पर निशाना लगाया करते थे, उसको हम रॉल कैप बोलते हैं। तो रॉल कैप का मतलब चुटपुटिया जो पटाखा होता है। Next one is sparkler, S P A R K L E R, S P A R K L E R. तो स्पार्कलर का मतलब फुलझड़ी, ऐसे पटाखे जिसमें जिसमें वो फुलझड़ी टाइप से लाइट होती है उसको हम स्पार्कलर बोलते हैं, S P A R K L E R. Next आप देखें fountain crackers, C R A C K E R S. Fountain की spelling F O U N T A I N, fountain. As you hear the word fountain, इसका क्या अर्थ होता है? फाउंटेन का मतलब कुछ झरना टाइप से पानी गिरता हुआ, लेकिन इसमें क्रैकर्स लगा हुआ है, तो फाउंटेन क्रैकर्स अनार को बोलते हैं। इस पटाखे को आप जरूर जानते होंगे जिसको हम जलाते हैं और बहुत ऊपर तक लाइट जाती है, उसे हम फाउंटेन क्रैकर्स बोलते हैं। मतलब मैं हिंदी भी लिख दूं, फाउंटेन क्रैकर्स का मतलब अनार। अगले वर्ड की तरफ आए, ground spinner, ground G R O U N D S P I N N E R. Ground spinner किसको बोलते हैं? ग्राउंड स्पिनर वो चक्री जो हम जो हम जला रहे होते हैं या जैसे उसे जलाते हैं वो चकड़ी की तरह घूमता है या चक्री घूमता है, उसे हम ग्राउंड स्पिनर का नाम देते हैं, उसे हम ग्राउंड स्पिनर कहते हैं। अगले वर्ड की तरफ आए, स्ट्रिंग ऑफ फायर क्रैकर्स। अक्सर दीपावली हो, लोग तो शादियों में भी इसका यूज करते हैं। वो जो हम पटाखे की लड़ी जो एक पट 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 बहुत देर तक आवाज करती रहती है, उसको हम या तो chain of chain of fire crackers बोलेंगे या string of fire crackers.
जो, अ, एक बार आप लगा दें उसे बांधकर और वो बहुत देर तक, बहुत दूर तक पटाखे की आवाज करती रहेगी। पी क्रैकर्स, मुर्गा छाप। पटाखे की बात आप कर रहे हैं और मुर्गा छाप पटाखे की बात ना हो तो शायद आप बिहार में नहीं रहते, हिंदी भाषी इलाके में नहीं रहते। मुर्गा छाप पटाखे को ही हम पी क्रैकर्स बोलते हैं। वो एक नाइस वर्ड है, पी क्रैकर्स मतलब मुर्गा छाप पटाखा, पटाखे। अगले वर्ड की तरफ आए। जाते जाते चूंकि ये 25वां वर्ड है, इतने सारे पटाखे की बात हो गई, धुआं धुआं हो गया, तो जाते जाते कुछ मीठा हो जाए तो बतासा की इंग्लिश हम शुगर कैंडी बोलते हैं। आप इसे मिश्री भी बोल सकते हैं। जिस समय मैं पास्ड पैडी आपको बता रहा था तो उसी समय मैं चाहता था इसे बताना, लेकिन अंत भला, all's well that ends well, तो इसको हम यूज करेंगे शुगर कैंडी बतासा। चूंकि पूजा में या प्रसाद में बतासा ना हो तो हमारा पूजा कंप्लीट नहीं होता है। तो इसी तरह जुड़े रहें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, हमारा हौसला बढ़ेगा और बेल आइकन बजाना ना भूलें ताकि आपको नोटिफिकेशन आता रहे। Thank you and once again wish you all happy Deepavali.